आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं 12th class political science का chapter number six democratic resurgence. इसका नाम पहले the crisis of democratic order था, तो नाम में कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। और जैसे इसका नाम चेंज हुआ है तो वैसे ही इसके अंदर कुछ टॉपिक्स ऐड भी हुए हैं, डोंट वरी, वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर कवर करवा दूंगी। तो सबसे पहले हम इस चैप्टर का मतलब जान लेते हैं कि इसका नाम आखिरकार democratic resurgence क्यों पड़ा। तो पहले हम रिसर्जेंस का मतलब जानते हैं। रिसर्जेंस का मतलब होता है कि कोई भी ऐसी चीज़ जो क्या है एकदम रुकी हुई हो और उसको वापस हम क्या है ग्रोथ में लाएं, उसे हम क्या है रिसर्जेंस कहते हैं। और इसका पूरा नाम है चैप्टर का democratic resurgence, यानी कि हमारी डेमोक्रेसी के अंदर जो ग्रोथ रुक गई थी उसे हमें क्या है वापस उसी लेवल पे लाना है डेमोक्रेसी को, इसीलिए इस चैप्टर का नाम रखा गया democratic resurgence. और इस चैप्टर के अंदर हम जानने वाले हैं कि किस तरीके से आखिरकार डेमोक्रेसी जो पहले थी इंडिया के अंदर वैसी ही लाने की कोशिश की गई। तो अब हम देखते हैं कि जो 1971 का इलेक्शन था उसके बाद में सीन क्या रहता है। तो जैसा कि हमने 1971 के इलेक्शन के बारे में पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि जो इंदिरा गांधी की कांग्रेस थी वो क्या है रिटर्न आई अपने स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस के अंदर, और उसने क्या है इंदिरा गांधी ने कांग्रेस को री इस्टेब्लिश किया। वो कांग्रेस जो इंदिरा गांधी वाली थी यानी कि जो कांग्रेस आर थी वो जीत गई थी। लेकिन जितना ही काफ़ी नहीं था, क्योंकि आगे चलकर कांग्रेस को बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी। क्या थी वो प्रॉब्लम्स, जानते हैं उनके बारे में। तो जो इकोनॉमिक कंडीशन थी इंडिया की वो कुछ खास सही नहीं चल रही थी। पहला पॉइंट है कि जो इंडिया की इकॉनमी थी वो डाउन चली गई थी जब क्या है बांग्लादेश वॉर हुआ था, यानी कि 1971 के अंदर जो बांग्लादेश को आज़ाद करवाने के लिए पाकिस्तान और इंडिया का युद्ध हुआ था, उस वजह से खर्चा बहुत ज़्यादा झेलना पड़ा था इंडिया को और इकोनॉमी डाउन चली गई थी। नेक्स्ट पॉइंट है कि 8 मिलियन रेफ्यूजी थे वो क्या है इंडिया के अंदर आ गए, जिस वजह से इंडियन इकोनॉमी को और ज़्यादा प्रेशर झेलना पड़ा। इन सभी लोगों को खाना पीना देने के लिए खर्चा तो आएगा ही। थर्ड पॉइंट है कि अमेरिका ने क्या है पूरी तरीके से इंडिया की मदद करनी बंद कर दी। उन्होंने क्या है अमेरिका ने इंडिया को अनाज देने से मना कर दिया था कि हम तुम्हें अनाज नहीं देंगे। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो ग्रोथ थी वो क्या है और ज़्यादा ही कम हो गई थी, और जो तेल के प्राइस थे वो इंटरनेशनल मार्केट में बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, जिस वजह से कंट्री को क्या है महंगाई का भी सामना करना पड़ा और महंगाई भी कंट्री में बहुत ज़्यादा बढ़ गई। नेक्स्ट पॉइंट है कि अनएम्प्लॉयमेंट क्या है बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, और जो एक्सपेंडिचर था उसको कम करने के लिए जो गवर्नमेंट है उसने क्या किया कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ थे यानी कि जो सरकारी नौकरी करते थे लोग, उनकी सैलरी देना ही बंद कर दी थी।
तो अब हम जानते हैं स्टूडेंट मूवमेंट्स के बारे में। तो जो स्टूडेंट्स थे वो क्या है, आंदोलन करना शुरू कर देती हैं। तो पहला पॉइंट है कि ज़रूरी चीज़ों का दाम बढ़ते हुए देखकर और साथ ही साथ करप्शन को देखकर जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने क्या है मूवमेंट स्टार्ट कर दिए इंडिया के अंदर 1974 में। और मार्च 1974 के अंदर क्या है, इन सभी कारणों की वजह से जो हमने इकोनॉमिक कंडीशन में पढ़े उनकी वजह से बिहार में भी क्या है प्रोटेस्ट या फिर हम कह सकते हैं मूवमेंट स्टार्ट हो गई। थर्ड पॉइंट है कि जो जयप्रकाश नारायण थे, जिन्हें हम जेपी नारायण बोलते हैं, वो क्या है इस बिहार मूवमेंट को लीड कर रहे थे, यानी कि वहाँ के लीडर थे। तो ये चीज़ याद रखना, ये वन मार्क का क्वेश्चन है। और ये जो जयप्रकाश नारायण थे ना, उन्होंने दो कंडीशन रखी थी इस मूवमेंट को लीड करने के लिए। पहली तो ये थी कि ये जो मूवमेंट होगा ना वो कम्प्लीटली नॉन वायलेंट होगा, यानी कि वो क्या है दंगे फसाद नहीं करेंगे या ना ही कहीं पे आग लगाएँगे, यानी कि विद्रोह नहीं फैलाएँगे। और नेक्स्ट कंडीशन रखी थी कि ये जो मूवमेंट है वो सिर्फ क्या है बिहार तक ही सीमित नहीं रहना चाहिए, इस मूवमेंट को हम क्या है पूरी कंट्री के अंदर फैलाएँगे। नेक्स्ट पॉइंट है कि इस मूवमेंट के दौरान यही कहा गया कि हमें क्या है ट्रू डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश करनी है, यानी कि सही हमें डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश करनी है। तो अब हम जानते हैं नक्सलाइट मूवमेंट के बारे में। तो इसका पहला पॉइंट देखते हैं। तो इस समय क्या होता है ना, जो मार्क्सिस्ट लोग थे जो क्या है पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में बिलीव नहीं करते थे, वो क्या है आगे आना स्टार्ट हो गई। और पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स ऐसी होती है जिसके अंदर क्या है प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट दोनों ही होते हैं, गवर्नमेंट के अंदर किसी एक का रूल नहीं होता। नेक्स्ट पॉइंट है, ये जो लोग थे मार्क्सिस्ट लोग थे, वो क्या है पॉलिटिकल सिस्टम और कैपिटलिस्ट सिस्टम को बिल्कुल ही ख़त्म करना चाहते थे। और इस सिस्टम को ख़त्म करने के लिए उन्होंने क्या है वॉयलेंस का रास्ता अपनाया, यानी कि वो क्या है वॉयलेंस करने लगे और क्या है गोरिल्ला वॉर भी वो क्या है यूज़ करने लगे। और जो गोरिल्ला वॉरफेयर के लोग थे उन्हें ही क्या है नक्सलाइट्स कहा जाता है। और ये जो लोग थे वो क्या करते थे, बड़े-बड़े लैंडलॉर्ड से उनकी ज़मीन छीन करके गरीब लोगों में क्या है बांटना स्टार्ट कर देते थे। और लास्ट पॉइंट देखिए, इन लोगों ने बहुत ही ज़्यादा वॉयलेंस किया था पूरी कंट्री के अंदर बहुत सारे प्लेसेस में। आप लोगों के मन में एक सवाल आ रहा होगा कि ये तो बहुत अच्छे थे जो गरीब लोगों को क्या है अमीर लोगों की ज़मीन दे दिया करते थे, तो ये अच्छे नहीं थे क्योंकि ये क्या है जिस तरीके से उन लैंडलॉर्ड्स की ज़मीन लेते थे वो बहुत ही खतरनाक था। एक चीज़ ये अच्छाई करके बाकी सारी चीज़ें बुरी कर रही है, जिससे ये साबित नहीं होता कि जो नक्सलाइट थे वो अच्छे थे। ये क्या है बहुत ही ज़्यादा वॉयलेंस फैलाते थे, कुछ नहीं देखते थे, आगे सीधा मारते थे लोगों को। अब हम देखते हैं रेलवे स्ट्राइक जो कि हुई थी 1974 के अंदर। तो 1974 में क्या होता है, जो नेशनल कमेटी थी वो क्या है बनी थी जॉर्ज फर्नांडिस की लीडरशिप के अंदर, और जिन्होंने क्या है रेलवे स्ट्राइक स्टार्ट की थी कंट्री में। नेक्स्ट पॉइंट है कि सर्विस और बोनस से रिलेटेड इश्यूज को लेकर ये जो स्ट्राइक थी वो की गई थी। नेक्स्ट पॉइंट है, जिस वजह से ये जो ट्रैफिक था लोगों का, इस वजह से जो रेलवे थी उनको क्या है ट्रेन्स को रोकनी पड़ी।
और फोर्थ पॉइंट है कि गवर्नमेंट ने उनकी जो डिमांड थी उनको क्या है गलत बताया और इनकी डिमांड को एक्सेप्ट करने से ही मना कर दिया। और उनकी डिमांड थी सर्विस और बोनस से रिलेटेड। और इस निराशा के बाद कंट्री में क्या है और ज़्यादा जो स्ट्राइक थी वो बढ़ना शुरू हो गई, लेकिन 20 दिनों के बाद ही ये जो स्ट्राइक है उसको बंद कर दी गई बिना किसी रिजल्ट के या बिना किसी सेटलमेंट के। अब हमारा टॉपिक आता है कॉन्फ्लिक्ट विद जुडिशरी। हमें पता है कि हमारी क्या है तीन तरह की होती है, एक होती है एग्जीक्यूटिव, दूसरी होती है लेजिस्लेटिव और तीसरी होती है जुडिशरी। तो क्या है अब यहाँ पे जो झगड़ा है वो क्या है जुडिशरी के साथ हो जाता है, उसके बारे में हम जानेंगे। और ये तीन क्या है ऑर्गन होते हैं गवर्नमेंट के। तो अभी हमने देखा कि कितने सारे मूवमेंट्स और कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं कंट्री के अंदर, इकोनॉमिक क्राइसिस आ गई हैं, नक्सलाइट मूवमेंट चल रहा है, बिहार में मूवमेंट चल रहे हैं, बहुत सारे मूवमेंट चल रहे हैं। तो इसी बीच क्या होता है कि जो कॉन्फ्लिक्ट होता है गवर्नमेंट और जुडिशरी के बीच वो और हो जाता है, इसी की कमी थी बस एक। तो सेकेंड पॉइंट है कि जो गवर्नमेंट है उसने क्या है तीन चेंजेस कर दिए थे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। तो पहला चेंज ये था कि जो फंडामेंटल राइट्स थे उनको क्या है कर्टेल कर दिया गया, यानी कि फंडामेंटल राइट्स को कुछ हद तक कम कर दिया गया। सेकंड चेंज ये था कि जो प्रॉपर्टी राइट्स थे उनके अंदर भी थोड़ा बहुत चेंजेस किया गया। और थर्ड चेंज था कि जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल थे, यानी कि जो सोशल वेलफेयर से ज़्यादा रिलेटेड थे, उनको ज़्यादा पावर दी गई बजाय कि फंडामेंटल राइट्स के। नेक्स्ट पॉइंट है कि ये जो तीन चेंजेस थे वो क्या है कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिए और इस वजह से क्या है दो इश्यूज आए। पहला तो ये था कि क्या गवर्नमेंट फंडामेंटल राइट्स को कम कर सकती है, और दूसरा इशू ये था कि क्या गवर्नमेंट राइट टू प्रॉपर्टी के अंदर भी चेंज कर सकती है। तो ये दो बड़े मुद्दे और सवाल उठाए जा रहे थे सरकार के ऊपर। और इसी दौरान क्या होता है, ये जब एलिगेशंस गवर्नमेंट के ऊपर लग रहे थे तभी क्या है इलेक्शन होने होते हैं चीफ जस्टिस के सुप्रीम कोर्ट के, यानी कि जो सबसे बड़ा जज होता है उसे हम क्या है चीफ जस्टिस बोलते हैं सुप्रीम कोर्ट का। अब यहाँ पे क्या होता है, जो पहले वाले चीफ जस्टिस थे उनकी रिटायरमेंट का समय होता है, तो इसीलिए क्या होता है कि जो सीनियर जजेस होते हैं उनके बाद में क्या है उन्हें ही चीफ जस्टिस बनाया जाता है। लेकिन इस समय गवर्नमेंट इग्नोर कर देती है तीन सीनियर जजेस को। पहले थे जे एम सेलत, दूसरे थे के एस हेगड़े और तीसरे थे ए एन ग्रोवर। और इन तीनों को इग्नोर करते हुए सुप्रीम कोर्ट का जज बना दिया जाता है ए एन रे को, जिसके पास इन तीनों से क्या है एक्सपीरियंस कम था, क्योंकि ये जो जज थे वो थोड़े बहुत क्या है कांग्रेस के साथ थे, इसीलिए इनको बनाया जाता है और ये तीनों ही कांग्रेस के खिलाफ थे। और नेक्स्ट पॉइंट है कि ये जो तीन जजेस थे जैसा कि मैंने आपको बताया वो क्या है अगेंस्ट थे गवर्नमेंट के, और इन सभी रीजंस की वजह से जो कॉन्फ्लिक्ट है गवर्नमेंट और जुडिशरी के बीच में वो और ज़्यादा बढ़ गया कि आपने इसे कैसे जज बना दिया जबकि हम तीन और बैठे हैं। तो अब हम देखते हैं कुछ और प्रॉब्लम्स भी आती हैं।
तो ये सारी प्रॉब्लम्स चल रही है ना, उसी के दौरान क्या होता है, एक सोशलिस्ट लीडर जिसका नाम है राज नारायण, वो क्या है, इंदिरा के जो इलेक्शन हुए थे उनके खिलाफ क्या है एक पिटीशन फाइल कर देते हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट है कि ये जो पिटीशन थी वो रिलेटेड थी इंदिरा गांधी के इलेक्शन से। थर्ड पॉइंट है कि 12 जून 1975 को जो जज थे इलाहाबाद हाई कोर्ट के जगमोहन लाल सिन्हा, उन्होंने क्या है अपना निर्णय लिया इस पिटीशन के ऊपर। और फोर्थ पॉइंट है कि उनके डिसीज़न में जो जगमोहन लाल सिन्हा थे उन्होंने कहा जो इलेक्शन हुए थे इंदिरा गांधी ने जो जीत पाई थी 1971 के इलेक्शन में, वो क्या है अनकॉन्स्टिट्यूशनल थे, यानी कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को मानने वाले नहीं थे, क्योंकि उन्होंने क्या है मिसयूज़ किया था गवर्नमेंट पावर का, यानी कि उन्होंने कुछ बवाल करके वो या गफला करके ही जीती थी, ऐसा कुछ सिंपल लैंग्वेज में उनका कहना था। नेक्स्ट पॉइंट है कि ये डिसीज़न जो था वो सुप्रीम कोर्ट का भी यही था और उन्होंने ऐसा कहा था इंदिरा गांधी क्या है कंटिन्यू कर सकती है एक एमपी की पोस्ट पर जब तक वो क्या है जज है वो अपनी क्या है फाइनल डिसीज़न नहीं दे देते अपील की, तब तक वो क्या है कोई भी कैबिनेट मीटिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेगी। हालांकि एमपी वो रह सकती हैं, लेकिन इस समय क्या था इंदिरा की पावर छीनने जैसा हो गया था। तो अब हम जान लेते हैं डिमांड रेजिग्नेशन क्या थी। तो बेसिकली यहाँ पर कुछ डिमांड्स रखी गई थी। तो इसका पहला पॉइंट है, तो इस सारे इंसिडेंट को ध्यान में रखते हुए जो क्या 25 जून 1975 का समय था जब जेपी नारायण ने ये डिमांड करनी स्टार्ट कर दी थी कि हमें क्या है रेजिग्नेशन चाहिए इंदिरा गांधी का, यानी कि इंदिरा गांधी को उसकी प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट से हटा दिया जाए। सेकंड पॉइंट है, जेपी नारायण जो थे वो डिमांड कर रहे थे नेशन वाइड सत्याग्रह की रामलीला मैदान में दिल्ली के अंदर। थर्ड पॉइंट है कि जो जेपी नारायण थे उन्होंने आर्मी, पुलिस और गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ये बोल दिया था कि गवर्नमेंट का कोई भी इंस्ट्रक्शन आता है तो उसे फॉलो मत कीजिए, क्योंकि गवर्नमेंट ही अब हमारे साथ क्या है डेमोक्रेसी से नहीं पेश आ रही है। तो ये थी कुछ एक डिमांड्स। तो अब हम जान लेते हैं डिक्लेरेशन ऑफ emergency के बारे में, यानी कि कब घोषणा की गई emergency की। तो इन सभी प्रॉब्लम्स को मद्देनज़र रखते हुए जो इतनी सारी प्रॉब्लम्स इंदिरा के सामने आ रही थी, जो कि अभी हमने देखा कि डिमांड चल रही थी उसके रेजिग्नेशन की, जगह जगह रियोट्स हो रहे थे, रेलवे स्ट्राइक्स हो रही थी, तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इंदिरा गांधी ने रेकमेंड किया जो हमारे प्रेसिडेंट थे उस समय के उनको कि आर्टिकल 352 के तहत हमें क्या है emergency लगा देनी चाहिए। तो जो हमारे प्रेसिडेंट होते हैं उस समय के वो क्या है इम्प्लीमेंट कर देते हैं आर्टिकल 352 कॉन्स्टिट्यूशन का, जिसके अंदर क्या है emergency लगा दी जाती है 25 जून को इंटरनल डिस्टर्बेंसेस के कारण, यानी कि कंट्री के अंदर ही क्या है डिस्टर्बेंस बहुत सारी चल रही है। और ये वन मार्क का क्वेश्चन याद रखना कि आर्टिकल 352 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके तहत emergency लगाई गई थी। और emergency लगाने का जो कारण बताया गया था वो ये था इंटरनल डिस्टर्बेंसेस, यानी कि कंट्री के अंदर बहुत सारी डिस्टर्बेंसेस चल रही है, जगह जगह रियोट्स हो रहे हैं, जगह जगह स्ट्राइक्स हो रही है, यानी कि आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है मामला इंटरनली। तो अब हम जान लेते हैं कि emergency के दौरान क्या क्या हुआ था। तो पहला पॉइंट है कि emergency के दौरान जो अपोजिशन लीडर्स थे, यानी कि जो कांग्रेस के अपोजिट थे, उन सभी को क्या है जेल में डाल दिया गया प्रिवेंटिव डिटेंशन लगा करके। और प्रिवेंटिव डिटेंशन के बारे में मैं आपको आगे बताऊंगी। दूसरा पॉइंट है कि सेंसरशिप लगा दी गई थी प्रेस के ऊपर, यानी कि अब जो प्रेस वाले हैं वो सरकार की अनुमति के बगैर कुछ ऐसा वैसा नहीं छापेंगे अखबारों के अंदर। थर्ड पॉइंट है कि जो राष्ट्र स्वयंसेवक संघ और जमात इस्लामी जो पार्टी थी उनको बैन कर दिया गया था। फोर्थ पॉइंट है कि स्ट्राइक्स वगैरह थी उनको बैन कर दिया गया था, अब गवर्नमेंट के खिलाफ कोई भी आवाज़ नहीं उठा सकता था। फिफ्थ पॉइंट है कि जो फंडामेंटल राइट्स थे लोगों के वो क्या है उनसे छीन लिए गए थे, उनके पास अभी कोई भी बेसिक अधिकार नहीं थे। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो लोग थे वो क्या है प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट के तहत अरेस्ट किए जा रहे थे। तो प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट के अंदर क्या होता है, पुलिस है वो क्या है किसी भी इंसान को अरेस्ट कर सकती है शक के बिहाफ पर, और जिस इंसान को शक के आधार पर अरेस्ट किया जा रहा है वो क्या इस चीज़ को अपोज भी नहीं कर सकता, इस चीज़ के खिलाफ आवाज़ भी नहीं उठा सकता। तो इनके अलावा एक पॉइंट और है कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट की गई 1976 में, और इस 1976 में जो अमेंडमेंट हुई थी उसके अंदर क्या है दो मेजर चेंज किए गए थे। तो पहला तो ये था कि जो इलेक्शन होते हैं प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के, उसको क्या है कोई भी कोर्ट चैलेंज नहीं कर सकता। और सेकंड चेंज था कि जो लेजिस्लेचर का पहले टाइम पीरियड था वो पाँच साल का था, उसको पाँच साल से बढ़ा करके छः साल कर दिया गया। और ये जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट था ये क्या है सबसे कंट्रोवर्शियल अमेंडमेंट था। तो अब हम क्या है ओपिनियंस देखते हैं emergency के ऊपर, यानी कि बहुत से तो ऐसे लोग थे जो क्या है emergency के फेवर में थे और बहुत से लोग क्या है इसके खिलाफ थे। तो पहले ऐसे लोग देखते हैं जो emergency को फेवर कर रहे थे और बोल रहे थे कि emergency क्या है नेसेसरी थी और किन कारणों से emergency ज़रूरी थी वो हम जानते हैं। तो पहले पॉइंट में तो यही बता रहा है कि बार बार क्या है देश के अंदर हड़तालें हो रही थी, रैलियां निकल रही थी, जिस वजह से क्या है गवर्नमेंट को काम करने में बहुत दिक्कत आ रही थी।
नेक्स्ट पॉइंट है कि जो इंदिरा गांधी के खिलाफ थे वो क्या है, उसको रास्ते से हटाने के लिए नॉन पार्लियामेंट्री रास्ते अपना रहे थे। थर्ड पॉइंट है कि रैलीज की वजह से जो गवर्नमेंट की अटेंशन थी वो क्या है, डाइवर्ट हो रही थी डेवलपमेंट वर्क से। यानी कि क्या है, जो गवर्नमेंट का ध्यान था वो रैलीज पे ज़्यादा जा रहा था क्योंकि बार बार रैली हो रही थी, इस वजह से वो क्या है, डेवलपमेंट के ऊपर ध्यान ही नहीं दे पा रही थी। फोर्थ पॉइंट है कि जो बाहर के देश थे वो भी क्या है, साजिश कर रहे थे ताकि ये जो इंडिया कंट्री है वो क्या है, टुकड़ों में बिखर जाए। नेक्स्ट पॉइंट है जो सीपीआई थी यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया थी, उसने सपोर्ट किया था emergency को। तो ये सारी राय निकल के आ रही थी emergency के फेवर में कि इसलिए emergency लगाना ज़रूरी बन गया था। तो अब हम ऐसी ओपिनियंस जान लेते हैं जो लोग क्या है सपोर्ट नहीं कर रहे थे emergency को, वो लोग क्या है उसको अपोज कर रहे थे और यहाँ पे कुछ पॉइंट दे रखे हैं जिनकी वजह से जो emergency थी वो बताई जा रही थी कि वो रॉन्ग थी, वो नहीं लगानी चाहिए थी। तो पहला पॉइंट देखते हैं कि ये चीज़ गलत थी कि लोगों को क्या है, जो सरकार थी वो प्रोटेस्ट से रोक रही थी क्योंकि डेमोक्रेसी के अंदर लोगों को राइट होता है प्रोटेस्ट करने के लिए। सेकंड पॉइंट है कि ये सरकार जो कह रही थी कि बहुत सारे प्रोटेस्ट चल रहे थे, बहुत सारे मूवमेंट्स चल रहे थे, तो वो मूवमेंट्स और जो प्रोटेस्ट थे वो क्या है, नॉन वायलेंस थे, कोई दंगे फसाद यहाँ पर नहीं हो रहे थे, ना ही लोगों ने हथियार उठाए हुए थे, इसलिए उन प्रोटेस्ट को रोकना क्या है, बहुत ही गलत था। थर्ड पॉइंट है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है जो कि लॉ और ऑर्डर देखती है कंट्री के, उन्होंने ये नहीं कहा था कि जो लॉ और ऑर्डर की सिचुएशन है हमारी कंट्री की वो बिगड़ गई है। तो क्या है, emergency लगाना इंटरनल डिस्टर्बेंस के बेस पे ये गलत थी। फोर्थ पॉइंट है कि कुछ लोगों का ये तक कहना था कि इंदिरा गांधी ने क्या है, अपने फ़ायदे के लिए emergency लगाई थी। तो अब हम जानते हैं कि emergency के बाद की सिचुएशन क्या थी। तो जो emergency होती है वो 21 मार्च 1977 को हटा दी जाती है और उसके बाद में क्या है, इलेक्शन डिक्लेयर किए जाते हैं इंडिया के अंदर। तो जो इलेक्शंस की बात चल रही होती है तो जो अपोजिशन पार्टी होती है, जितनी भी जो कांग्रेस के खिलाफ होती है, वो क्या है, अपना एक संगठन बना लेती है जिसे वो नाम देती है जनता पार्टी का, और वो क्या है, लड़ती है इलेक्शन में। और जो जो प्रॉब्लम्स और इनजस्टिस emergency के दौरान लोगों को फेस करने पड़े थे, उन सभी को जो जनता पार्टी है वो क्या है, मुद्दे बना देती है कि देखो कांग्रेस ने तो कितना हमारे साथ गलत किया, कितनी हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करी, जिस वजह से जो जनता पार्टी थी वो जीत भी जाती है और उसके लीडर होते हैं वही सेम जेपी नारायण यानी कि जयप्रकाश नारायण। और जितनी भी ऑलमोस्ट अपोजिशन पार्टी थी जो कांग्रेस के खिलाफ थी, उन्होंने क्या है, जनता पार्टी को ज्वाइन कर लिया था।
तो अब हम जानते हैं 1977 के इलेक्शन के बारे में, जो कि थे हमारे सिक्स जनरल इलेक्शन। और ये जो सिक्स जनरल इलेक्शन होते हैं कंट्री के अंदर, वो होते हैं 1977 में मार्च में। सेकेंड पॉइंट है कि जो इंडिया के लोग थे वो क्या है, खिलाफ हो गए थे कांग्रेस के, क्योंकि उन्होंने क्या है, जो emergency लगाई थी वो लोगों को गलत लगी थी, जिस वजह से जो रिजल्ट थे इलेक्शन के वो क्लियरली लोगों को दिख रहे थे। थर्ड पॉइंट है कि आज़ादी के बाद पहली बार ऐसा हुआ था कि जो कांग्रेस है वो हार गई थी लोकसभा इलेक्शन में और सेंटर में अपनी सरकार नहीं बना पाई, और वहीं पर कांग्रेस को सिर्फ एक सौ चौवन सीट्स मिली थी और दूसरी ओर जो जनता पार्टी थी उसको 330 सीट मिली थी अलोंग विद इट्स अलाइज, यानी कि उसके संगठन को साथ मिला के उसको क्या है 330 सीट मिली थी। और अकेली जनता पार्टी की बात की जाए तो उसको दो सौ पचानवे सीट्स मिली थी। यहाँ पे अलाइज का मतलब है कि जिन पार्टीज ने क्या है जनता पार्टी को समर्थन दिया था। तो emergency का बहुत ज़्यादा जो इन्फ्लुएंस या हम कह सकते हैं अफेक्ट जो था वो हमें क्या है नॉर्थ इंडिया में देखने को मिला था, जिस वजह से नॉर्थ इंडिया में जो सीट्स थी कांग्रेस की वो ना के बराबर ही आई थी। और जो कंडीशन थी कांग्रेस की वो इतनी ज़्यादा बुरी हो गई थी कि इंदिरा गांधी भी इलेक्शन हार गई, जो कि फेमस लीडर मानी जाती थी कांग्रेस की। और ये जो इंदिरा गांधी इलेक्शन हारी थी वो रायबरेली से इलेक्शंस हारी थी। तो इस तरीके से इंडिपेंडेंस के बाद पहली बार नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनी थी, जो थी जनता पार्टी। तो अब हम देखते हैं जनता पार्टी गवर्नमेंट को। तो जो जनता पार्टी है इलेक्शन जीतने के बाद 1977 के, तो जनता पार्टी के अपनी सरकार बना लेती है सेंटर के अंदर, और मोरारजी देसाई जो होते हैं वो क्या है प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं। हालांकि रेस में चरण सिंह और जगजीवन राम भी थे, लेकिन मोरारजी देसाई क्या है प्राइम मिनिस्टर बना दिए जाते हैं। तो अब हम देखते हैं work of Janata party government, यानी कि जनता पार्टी की सरकार ने क्या-क्या काम करवाई। तो पहला आता है हमारे पास शाह कमीशन, देखते हैं ये क्या था। तो जो जनता पार्टी की गवर्नमेंट है वो क्या है शाह कमीशन को अपॉइंट करती है तुरंत ही इलेक्शंस जीतने के बाद, ताकि वो क्या है इन्वेस्टिगेट कर पाए emergency के ऊपर कि क्या emergency सही थी या गलत थी। और इस शाह कमीशन के जो प्रेसिडेंट थे वो थे जेसी शाह, जो कि क्या है फॉर्मर चीफ जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट के, यानी कि पुराने चीफ जस्टिस थे। और इस शाह कमीशन का काम ये था कि उन कामों को देखना जो emergency के दौरान लिए गए थे, यानी कि जो एक्शंस emergency के दौरान लिए गए थे वो सही थे या गलत थे। और शाह कमीशन ने दूसरा जो काम किया वो ये था कि उसने क्या है इन्वेस्टिगेट किया सभी इंसिडेंट्स को emergency के दौरान जो हुए थे, और उन्होंने बहुत सारे गवाहों की स्टेटमेंट ली थी और उस पर एक रिपोर्ट प्रेजेंट की। तो अब हम जानते हैं कि शाह कमीशन ने क्या रिपोर्ट दी थी।
तो पहला पॉइंट है कि जो डिसीज़न था emergency लगाने का, वो सिर्फ क्या है, प्राइम मिनिस्टर का ही था। इसके लिए कोई भी एडवाइस किसी से नहीं ली गई थी, जो कि बहुत ही गलत था। तो ये पहली रिपोर्ट दी थी शाह कमीशन ने। दूसरा पॉइंट है कि emergency लगाने के तुरंत बाद ही जो इलेक्ट्रिसिटी है न्यूज़पेपर ऑफिसेज की, वो काट दी गई, जो कि बहुत ही गलत था। और उन्होंने इसलिए काटी थी ताकि कोई भी न्यूज़ कह ना छप पाए गवर्नमेंट के खिलाफ। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो अपोजिशन लीडर्स थे वो अरेस्ट किए गए थे प्राइम मिनिस्टर के कहने पे। पुलिस ने सिर्फ प्राइम मिनिस्टर के कहने पे ही अरेस्ट किया था, खुद उन्हें नहीं लगा था कि हमें अपोजिशन लीडर को अरेस्ट करना चाहिए। और जो मीसा है उसका भी क्या है, बहुत ही गलत तरीके से यूज़ किया गया था। और मीसा का मतलब है maintenance of internal security act. Next point है कि जो गवर्नमेंट का काम था वो क्या है, बहुत लोगों ने इन्फ्लुएंस किया था, यानी कि काम तो वो गवर्नमेंट को करना था, लेकिन और लोग गवर्नमेंट को एडवाइस दे रहे थे, उनको इन्फ्लुएंस कर रहे थे, आप ऐसा कर दो, आप ऐसा कर दो। जैसे कि जो संजय गांधी थे उनका कोई रोल या गवर्नमेंट में पोस्ट नहीं थी, फिर भी वो गवर्नमेंट को क्या है, इन्फ्लुएंस कर रही थी। तो अब हम जानते हैं मंडल कमीशन के बारे में। तो जो टाइम होता है 1977 का, वो एक क्या है, बड़ा इशू बन जाता है डेवलपमेंट का, जो बैकवर्ड क्लासेस होती हैं उनके लिए, क्योंकि बैकवर्ड क्लासेस को उस समय बहुत अंडर एस्टिमेट किया जाता था, उनको कुछ नहीं माना जाता था। और इन सब चीज़ों को देखते हुए जो मंडल कमीशन है वो क्या है, गवर्नमेंट ने लाया। और इसके अंदर बेसिकली क्या था कि जो बैकवर्ड क्लासेस है उनकी क्या है, डेवलपमेंट करनी है, उनको हमें रेज करना है। और जो मंडल कमीशन के प्रेसिडेंट थे वो थे बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल। जैसे कि आप देख सकते हो इन्हीं के नाम पे ही मंडल कमीशन ये नाम पड़ा था। अब हम मंडल कमीशन के काम के बारे में जान लेते हैं। तो ये जो मंडल कमीशन है वो क्या है, डिस्क्राइब करता है एक ऐसा तरीका जिससे क्या है आइडेंटिफिकेशन और डेवलपमेंट हो बैकवर्ड क्लासेस की। और इससे हमें पता है कि मंडल कमीशन से क्या है, रिजर्वेशन सिस्टम निकल कर बाहर आया था, यानी कि कुछ एक परसेंट रिजर्वेशन मिली थी बैकवर्ड क्लासेस को कॉलेजेस और गवर्नमेंट जॉब के अंदर। तो अब हम जानते हैं पोजीशन ऑफ गवर्नमेंट की, यानी कि इन सभी सिनेरियो के अंदर पोजीशन क्या रही थी जनता गवर्नमेंट की, क्योंकि आखिर पहली बार कोई नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट आई थी, उसके बारे में तो जानना हमारा हक बनता है ना। तो पहला पॉइंट है कि अब गवर्नमेंट बन तो गई थी, लेकिन गवर्नमेंट के पास क्या है, लैक ऑफ आइडियोलॉजी थी, यानी कि गवर्नमेंट के पास कोई अच्छी आइडियोलॉजी ज़्यादा नहीं थी जिससे कि डेवलपमेंट हो पाए। और जो कांग्रेस के टाइम पे प्रॉब्लम्स थी वही प्रॉब्लम सेम रह रही थी, तो ये कुछ नया काम तो कर ही नहीं पा रही थी जनता गवर्नमेंट, और साथ ही क्या है फंक्शन भी ये प्रॉपरली नहीं कर पा रही थी। नेक्स्ट पॉइंट है कि ये जो मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट थी वो क्या है, विद इन एटीन मंथ्स ही गिर गई, यानी कि 18 महीनों के अंदर अंदर ही गिर गई, क्योंकि आइडियोलॉजी नहीं थी, प्रॉब्लम सेम थी।
थर्ड पॉइंट है कि उसके बाद में जो गवर्नमेंट है वो क्या है, कांग्रेस के सपोर्ट से फिर से बनती है और जो अब क्या है चरण सिंह होते हैं वो क्या है प्राइम मिनिस्टर बन जाती हैं। फोर्थ पॉइंट है कि सिर्फ चार महीनों के अंदर ही जो कांग्रेस है वो अपना सपोर्ट वापस ले लेती है और गवर्नमेंट चार महीनों के अंदर ही गिर जाती है। तो अब हम जानने वाले हैं सेवन जनरल इलेक्शन के बारे में जो 1980 में हुए थे। अभी हमने देखा कि जो जनता गवर्नमेंट है उसके पास आइडियोलॉजी नहीं थी, जिसके कारण वो 18 महीनों में ही उसको अपना जो सिंहासन है वो छोड़ना पड़ा। उसके बाद में गवर्नमेंट बनी भी कांग्रेस के सपोर्ट से, वो भी क्या है गिर गई चार महीनों के अंदर ही। तो फिर होते हैं हमारे सेवन जनरल इलेक्शन। तो फर्स्ट पॉइंट में तो यही दे रखा है कि 1981 के अंदर जो सेवन जनरल इलेक्शन है वो कंट्री के अंदर होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो जनता पार्टी थी वो क्या है बुरी तरीके से हार जाती है। और नेक्स्ट पॉइंट है कि जो कांग्रेस है वो क्या है फिर से पावर में आती है और अब की बार कांग्रेस की सीट रहती है 353। फोर्थ पॉइंट है कि फिर से जो कांग्रेस है वो अपनी सरकार बना लेती है सेंटर के अंदर और इंदिरा गांधी अब की बार क्या है प्राइम मिनिस्टर बन जाती है। तो अब हम जानते हैं कि लेसन्स ऑफ emergency क्या रही, यानी कि emergency से हमें क्या-क्या सीखने को मिला। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम के लिए कि describe the lessons of emergency. तो जो मैं आपको अभी पॉइंट्स बताने वाली हूँ तो वो पॉइंट्स आप लिख के आ सकती हैं। तो डेमोक्रेसी क्या है कंट्री के अंदर रही और जो इलेक्शन है वो भी रहे emergency इम्पोज होने के बाद भी, और क्या है मिसयूज भी की पावर गवर्नमेंट ने, लेकिन उसके बाद भी हमें क्या है ये चीज़ पता चल गई कि इंडिया से डेमोक्रेसी को हटाना इतना आसान नहीं है। पहला लेसन ये मिला हमें कि इंडिया से डेमोक्रेसी को हटाना बिल्कुल भी आसान नहीं है। सेकेंड पॉइंट है कि emergency के दौरान जो जुडिशरी थी वो क्या है लोगों के राइट्स नहीं बचा पाई थी। इसके बाद में क्या होता है emergency के बाद में जो जुडिशरी है वो क्या है लोगों के राइट्स के प्रति बहुत ही ज़्यादा सीरियस हो जाती है और लोगों के राइट्स को बहुत सीरियस मानने लगती है। थर्ड पॉइंट है कि emergency के दौरान बहुत सारे जो ज़रूरी राइट्स हैं या इसेंशियल राइट्स हैं वो क्या है लोगों से ले लिए गए थे, जिसके कारण लोगों को ये रियलाइज़ हुआ कि जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और बहुत सारी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन भी फॉर्म हुई ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए इंडिया में।
तो अब क्या होता है ना, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट किया जाता है, यानी कि सुधार किया जाता है, और जो आर्म्ड रेबिलियन होता है यानी कि जो शस्त्र विद्रोह होता है वो क्या है ऐड किया जाता है, और एक वर्ड रिमूव कर दिया जाता है जो कि था इंटरनल डिस्टर्बेंस। यानी कि अब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ऐसा सुधार लाया गया जिससे कि क्या है अगर कंट्री के अंदर लोगों ने हथियारों से विद्रोह किया है, यानी कि हथियार उठाए हुए हैं अपनी मांगों को पूरी करने के लिए, या पूरे देश के अंदर लोग हथियारों से लड़ रहे हैं जगह जगह, तभी क्या है इंटरनल डिस्टर्बेंस के बेस पर emergency लगाई जा सकती है, वरना emergency नहीं लगाई जा सकती। नेक्स्ट पॉइंट है कि ठीक उसी तरीके से क्या है, ये भी ज़रूरी हो गया था कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो क्या है प्रेसिडेंट को लिख कर देंगे कि भाई हाँ हमें क्या है, हम एग्री करते हैं कि आप इम्पोज कर दो emergency को, ताकि जो emergency है वो क्या है तभी लगाई जा सके कंट्री के अंदर जब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या है राइट करेंगे गवर्नमेंट को कि क्या है emergency इम्पोज कर देनी चाहिए, emergency लागू कर देनी चाहिए। तो अब हमारा टॉपिक आता है नेशनल एमरजेंस डेमोक्रेटिक अपसर्जेस। ये आपके एनसीईआरटी में नहीं मिलेगा, न्यूली added topics है ये। तो वैसे तो अपसर्ज का मतलब होता है कि किसी चीज़ में एकदम से क्या है बढ़ाव आना, एकदम से किसी चीज़ में इंक्रीज होना। तो यहाँ पे कुछ अलग तरीके से दे रखा है, उसके बारे में हम जानने वाले हैं। तो अब क्या होता है ना, जो हमारी डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स होती है उसके अंदर हमें पार्टिसिपेशन देखने को मिलता है अडल्ट, बैकवर्ड्स और यूथ का। अडल्ट का मतलब आपको पता होगा, बैकवर्ड्स यहाँ पे जो बैकवर्ड क्लासेस हैं वो, और यूथ यानी कि जो हमारी यंग जनरेशन है। तो क्या है जो बढ़ता हुआ पार्टिसिपेशन है लोगों का डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स के अंदर इंडिया में, उसे ही हम क्या है डेमोक्रेटिक अपसर्ज बोलते हैं। ये डेफिनेशन याद कर लेना। और इसी प्रिंसिपल पर बेस्ड जो सोशल साइंटिस्ट है इंडिया के, उन्होंने क्या है तीन डेमोक्रेटिक अपसर्ज करेक्टराइज की है पोस्ट इंडिपेंडेंट हिस्ट्री में, यानी कि इंडिपेंडेंस के बाद। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखते हैं फर्स्ट डेमोक्रेटिक अपसर्ज को। तो जो पहली डेमोक्रेटिक अपसर्ज थी ना, वो हमें देखने को मिली थी 1950 से लेके 1970s तक, और उसके अंदर हमें क्या है पार्टिसिपेशन सबसे ज़्यादा देखने को मिला था जो इंडियन अडल्ट वोटर थे उनका, जो अडल्ट वोटर्स थे मतलब उनका हमें पार्टिसिपेशन देखने को मिला था डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स के अंदर सेंटर और स्टेट दोनों ही लेवल पर। और ये जो इलेक्शन थे वो सक्सेसफुली कराए गए थे इंडियन अडल्ट्स के लिए, लोकसभा और लेजिस्लेटिव असेंबली सभी स्टेट्स के अंदर। और ये जो प्रिंसिपल था इसका वो था पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, यानी कि दोनों ही रूल रहेंगे, प्रेसिडेंट का भी और प्राइम मिनिस्टर का भी, कोई एक डोमिनेट नहीं कर पाएगा। और यही सब क्या है सबूत था इंडिया के फर्स्ट डेमोक्रेटिक अपसर्ज का, कि इंडिया के अडल्ट्स ने क्या है बढ़ चढ़कर इलेक्शंस में हिस्सा लिया और सक्सेसफुली इलेक्शंस भी करवा दिए गई।
तो अब हम देखते हैं हमारी सेकंड डेमोक्रेटिक अपसर्ज। तो ड्यूरिंग 1980s क्या होता है, जो लोअर क्लास होती है जैसे कि S C, S T, O B C यानी कि अदर बैकवर्ड क्लासेस, ये सारी क्या है बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती है पॉलिटिक्स के अंदर। और इस चीज़ की व्याख्या करती हैं योगेंद्र यादव। और इन बैकवर्ड क्लासेस की पार्टिसिपेशन की वजह से क्या हुआ, जो इंडियन पॉलिटिक्स है वो इनके लिए और ज़्यादा एकोमोडेटिव और एक्सेसिबल बन गई, यानी कि इन पर और ज़्यादा ध्यान देने लग गई, इनके लिए भी क्या है पॉलिसीज़ वगैरह बनाने लग गई। तो अब आती है हमारे पास थर्ड डेमोक्रेटिक अपसर्ज।
तो इसके अंदर ये कोशिश की जा रही थी कि यूथ के पार्टिसिपेशन को बढ़ाया जाए, क्योंकि जो यूथ है वो क्या सोसाइटी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। और ये जो यूथ थे वो क्या रियल गेम चेंजर बनकर सामने आए, क्योंकि इनका इलेक्टोरल परफॉर्मेंस था डेवलपमेंट के लिए और गवर्नमेंट्स की इंडिया के लिए, वो डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। यानी कि ये क्या है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स के अंदर बहुत ज़्यादा इंटरफेयर करने लग गए थे। तो अब हम जानने वाले हैं फेमस पर्सनैलिटीज़ और उनकी थ्योरीज के बारे में, जो अब की बार एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस पार्ट को स्किप मत करना। तो सबसे पहले हमारे पास आते हैं जयप्रकाश नारायण और इनके तीन कंट्रीब्यूटर्स हैं जिन्हें याद रखना। पहला पॉइंट है कि ये क्या है, करप्शन के खिलाफ लड़ते हैं। दूसरा है इनका प्रिंसिपल कम्युनिटेरियन सोशलिज्म का, यानी कि ये क्या है, सोशलिज्म लाना चाहते हैं। तीसरा पॉइंट है कि ये क्या है, टोटल रेवोल्यूशन चाहते हैं, यानी कि ये चाहते हैं कि किसी एक तरीके से रेवोल्यूशन ना लाया जाए, पूरे के पूरा ही हमें क्या है इंडिया के अंदर रेवोल्यूशन लाना है। तो अब हम कुछ एक पॉइंट्स जान लेते हैं जेपी नारायण के बारे में। तो वो क्या है, सपोर्ट करते थे लोकपाल को करप्शन के अगेंस्ट। लोकपाल क्या है, एक एंटी करप्शन अथॉरिटी है। और जो इनका प्रिंसिपल था कम्युनिटेरियन सोशलिज्म का, उसके अंदर वो इंडिया को एक सोसाइटी की तरह देखते थे जिसके अंदर क्या है, तीन की लेयर्स थे, कम्युनिटी, रीजन और राष्ट्र। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर हम इन तीनों को इकट्ठा कंबाइन कर देते हैं तो वो एक ट्रू फेडरेशन का एग्जाम्पल है। और जो अभी हमने प्रिंसिपल पढ़े उनके बेस पर जो जयप्रकाश नारायण है वो सपोर्ट करते थे इस बात को कि जो ट्रांसफॉर्मेशन है एक इंडिविजुअल, सोसाइटी, स्टेट, इन तीनों का क्या है ट्रांसफॉर्मेशन हो, जिसे वो क्या है टोटल रेवोल्यूशन बोलते थे। यानी कि क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन होना चाहिए इंडिविजुअल, सोसाइटी और स्टेट का, जिससे क्या है हमारा टोटल रेवोल्यूशन आएगा, यानी कि हर तरीके से रेवोल्यूशन चाहते थे। तो इनके पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन में क्या था, राइट टू रिकॉल था और इम्पोर्टेंस थी विलेज और मोहल्ला समितिज की डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में। और राइट टू रिकॉल में वोटर्स के पास ऐसा राइट होता है जिससे कि वो क्या है डिमांड कर सकते हैं जो करंटली सरपंच बना हुआ है उसको हटाने की। और वो ये भी चाहते थे जो ऊपर के लोग हैं, यानी कि जो थोड़े रिच टाइप लोग हैं, वो भी क्या है ज्वाइन करें पॉलिटिकल स्ट्रगल को, ताकि पॉलिटिक्स और भी ज़्यादा क्या है क्लीन हो पाए और भी ज़्यादा अच्छी हो पाए कंट्री के अंदर। तो अब आते हैं हमारे पास नेक्स्ट राम मनोहर लोहिया और सोशलिज्म। ये जो राम मनोहर लोहिया थे ये क्या है सोशलिज्म को सपोर्ट करते थे। और ये क्या है सीधा ही सोशलिज्म को सपोर्ट नहीं करते थे, ये क्या है डेमोक्रेटिक सोशलिज्म को सपोर्ट करते थे। और ये क्या है हमेशा ही सोशलिज्म को क्या है डेमोक्रेसी के साथ जोड़ते थे। सोशलिज्म आइडियोलॉजी का तो आपको पता ही होगा, तो जल्दी से कमेंट करके बता दो हमने पिछले चैप्टर्स में कितनी पढ़ी है सोशलिज्म आइडियोलॉजी। और ये जो लोहिया थे वो कैपिटलिज्म और सोशलिज्म दोनों को ही सही नहीं मानते थे इंडियन सोसाइटी के लिए, इसलिए उनका प्रिंसिपल था डेमोक्रेटिक सोशलिज्म का, जिसके दो ऑब्जेक्टिव्स थे। पहला इकोनॉमिक ऑब्जेक्ट था फूड और हाउसिंग की फॉर्म में, यानी कि सबके पास खाना हो खाने के लिए और मकान हो रहने के लिए। और दूसरा था नॉन इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव, जिसके अंदर क्या है, सभी के पास डेमोक्रेसी और फ्रीडम हो। और ये जो लोहिया थे ना, वो सपोर्ट करते थे चार भुजा राजनीति को, जैसे कि इसके नाम से ही क्लियर हो रहे थे, यानी कि राजनीति के चार पिलर्स थे, यानी कि फोर पिलर्स ऑफ पॉलिटिक्स थे। और ये चार पिलर पॉलिटिक्स और सोशलिज्म दोनों के ही थे। पहला है सेंटर, दूसरा पिलर है रीजन, तीसरा है डिस्ट्रिक्ट और चौथा है विलेज। ये चार नाम याद रख लेना, ये चार भुजा राजनीति के चार पिलर्स हैं। और ये चारों ही क्या है ना, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, क्योंकि देखो डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत सारे विलेजेस आते हैं, रीजन के अंदर बहुत से डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं और एक सेंटर के अंदर बहुत सारे रीजन्स आते हैं। तो ये क्या है, एक दूसरे से लिंक्ड है। और वो क्या है, एफर्मेटिव एक्शंस पे ज़्यादा ध्यान देते थे, यानी कि ऐसे एक्शंस लिए जाएं जिनसे क्या है, जो बैकवर्ड क्लासेस हैं उनकी डेवलपमेंट हो या जो रीजन छूट गया है उनकी डेवलपमेंट की जाए। और लोहिया का ये भी कहना है कि जो एफर्मेटिव एक्शन की पॉलिसी है वो सिर्फ ऐसे लोगों के लिए ही नहीं जो कि क्या है, पीड़ित है या शोषित है समाज से, बल्कि वुमेन्स और नॉन रिलीजियस माइनॉरिटी के लिए भी है। नेक्स्ट है हमारे पास दीनदयाल उपाध्याय और इंटीग्रल ह्यूमैनिज्म। तो ये जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय थे, ये क्या है, फिलोसोफर, सोशियोलॉजिस्ट, इकोनॉमिस्ट और पॉलिटिशियन थे। और जो इन्होंने फिलोसफी दी थी उसका नाम था इंटीग्रल ह्यूमैनिज्म। और इस इंटीग्रल ह्यूमैनिज्म फिलोसफी का जो मेन उद्देश्य था वो यही था कि इंडिजिनस सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, यानी कि क्या हो, समाज की आर्थिक विकास भी हो। अगर मैं सिंपल शब्दों में बताऊं तो यहाँ पे ऐसा कहा गया है कि समाज का तो विकास हो ही हो, उसके साथ क्या है, आर्थिक विकास भी हो, हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हो। और जिसके अंदर सेंटर ऑफ डेवलपमेंट क्या है, ह्यूमन रहेंगे, क्योंकि ह्यूमन के बगैर तो कोई डेवलपमेंट पॉसिबल ही नहीं है। और इंटीग्रल ह्यूमैनिज्म का मेन एम तो यही है कि हर एक इंसान के पास क्या है, एक डिग्निफाइड लाइफ हो, यानी कि एक अच्छी और रिस्पेक्टफुल लाइफ हो। और साथ ही साथ क्या है, ह्यूमन के नीड और सोसाइटी में बैलेंस भी रहे, यानी क्या है, सस्टेनेबल कंजप्शन हो नेचुरल रिसोर्सेज का, यानी कि आज जो रिसोर्सेज है वो क्या है, कल को भी रहे, आने वाली जनरेशन को ऐसा नहीं है कि आज की नीड इतनी ज़्यादा बढ़ जाए कि कल के लिए कुछ बचे ही ना। और अगर सस्टेनेबल कंजप्शन होगा तभी तो इंडिविजुअल और सोसाइटी के बीच में बैलेंस बना रहेगा। और ये जो इंटीग्रल ह्यूमैनिज्म है ना, ये सिर्फ पॉलिटिकल जो हमारी फ्रीडम है उसको ही नहीं बढ़ाता, ये क्या है, इकोनॉमिक और सोशल डेमोक्रेसी और फ्रीडम को भी बढ़ाता है। जैसा कि और ये जो फिलोसफी है वो क्या है, डाइवर्सिटी को प्रमोट करने की कोशिश करती है। और इसीलिए क्या है, ये बेस्ट सूट होती है ऐसी कंट्री के लिए जो डाइवर्स हो, जैसे कि इंडिया। और ये जो फिलोसफी है ना इंटीग्रल ह्यूमैनिज्म की, इसके क्या है, तीन प्रिंसिपल है जिन्हें याद रखना। पहली है प्राइमेसी ऑफ होल not a part, यानी कि क्या है, प्राइमेसी है वो सबको मिलनी चाहिए, किसी एक को नहीं मिलनी चाहिए। नेक्स्ट है सुपरमेसी ऑफ धर्मा। धर्मा का मतलब यहाँ पे कोई धर्म नहीं है, यहाँ पे है राइट, यानी कि राइट को सबसे पहले हमें मानना चाहिए। और जो ऑटोनॉमी है वो क्या है, सोसाइटी की हो, किसी एक की ना हो।
और पंडित दीनदयाल उपाध्याय अपोज करते थे, यानी कि सपोर्ट नहीं करते थे वेस्टर्न कैपिटलिज्म, इंडिविजुअलिज्म और मार्क्सिस्ट सोशलिज्म को। उनका ये मानना था कि जो कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट आइडियोलॉजी है ना, वो सिर्फ क्या है, ह्यूमन की बॉडी और माइंड को ही क्या है आराम दे सकती है, उसकी नीड पूरी कर सकती है। यानी कि ये दोनों आइडियोलॉजी क्या है, मटेरियलिस्टिक पर्पस के लिए है, यानी कि सिर्फ जो हमें मटेरियल्स की नीड होती है वही हमें क्या है प्रोवाइड करा के देती है। यहाँ पे कोई स्पिरिचुअल डेवलपमेंट इक्वली नहीं होती। और स्पिरिचुअल डेवलपमेंट भी क्या है, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए, जो कि कैपिटलिज्म और सोशलिज्म में थी ही नहीं। और स्पिरिचुअल डेवलपमेंट का मतलब यहाँ पे कोई धर्म से रिलेटेड नहीं है, यहाँ पे मतलब है कि एक इंसान की लाइफ का मतलब क्या है और उसके जीने का उद्देश्य क्या है। और ये जो फिलॉसफी है ना, वो बेस है इंटरनल कॉन्शियंस के ऊपर, यानी कि इंसान को अंदर से खुद से पता हो कि क्या मैंने गलत किया है और क्या मैंने सही किया है। और जो एक प्योर ह्यूमन सोल है उसे क्या है, चिट्टी भी कहा गया है, ये वर्ड याद रखना।
ओके, तो यहीं पर ये चैप्टर होता है ख़त्म। ये वीडियो कैसी लगी जल्दी से कमेंट करके बता दो और wait for the next videos of the cartoons and important questions. तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।